शहर की सड़कों पर एक ठंडी और कोहरे से भरी रात थी। Baby Sheru और Baby Chittu धीमे धीमे कदमों से चल रहे थे। कोहरा इतना घना था कि स्ट्रीट लाइट की रोशनी में भी रहस्यमयी आकृतियां बन रही थी। Baby Sheru, एक प्यारा शेर का बच्चा, लाल जैकेट और काले पैंट पहने था। उसकी जिज्ञासु आंखें इधर उधर देख रही थी। उसके साथ Baby Chittu था, एक छोटा तेंदुआ जो नीली हुडी और ग्रे shorts में था। उसकी बड़ी बड़ी हरी आंखें चौकन्नी थी, जैसे किसी अजीब चीज का इंतजार कर रही हों। शेरू, क्या तुम्हें नहीं लगता कि यह कोहरा कुछ अजीब है? चिट्टू ने चिंता भरे स्वर में पूछा। उनके आगे की सड़क कोहरा में गायब हो गई थी और आसपास की इमारतें धुंधली परछाइयों जैसी दिख रही थी। शेरू ने कंधे उचकाते हुए कहा, यह सिर्फ कोहरा है चिट्टू, कुछ नहीं होगा, चलो। जैसे ही वे आगे बढ़े, कोहरा और भी गहराने लगा। जमीन पर रेंगते हुए भूतिया हाथों जैसा महसूस हो रहा था। तभी बेबी पीनट, उनका छोटा गिलहरी दोस्त, अचानक पास की गली से दौड़ता हुआ आया। तुम लोग यहाँ हो, मैंने तुम्हें ढूंढने की कोशिश की, पीनट ने जल्दी से कहा। उसने हरे रंग की टोपी और पीला मफलर पहना हुआ था। यह कोहरा, यह कुछ अलग है, ऐसा। शेरू रुक गया। उसकी नाक फड़कने लगी। जिंदा क्या मतलब पीनट? इससे पहले कि पीनट कुछ और कह पाता, एक ठंडी हवा ने जोर से झोंका मारा और कोहरा उनके चारों ओर जोर से घूमने लगा। चिट्टू ने घबराकर पीछे हटते हुए शेरू का हाथ पकड़ लिया। शेरू ने गंभीर स्वर में कहा, सभी लोग एक साथ रहो, सभी लोग एक साथ रहो। उसका दिल अब तेजी से धड़क रहा था। तभी कोहरे में से एक और आकृति उभर कर आई। मोची, एक प्यारा पांडा बच्चा जो अपने हाथ में चमकती हुई लालटेन लिए था। उसकी नरम फर पर नमी थी और उसका चेहरा चिंतित दिख रहा था। मुझे यह लालटेन सड़क पर पड़ी मिली। यह कोहरे को काट सकती है, लेकिन मुझे लगता है कि कोई मेरा पीछा कर रहा था, मोची ने कांपते हुए कहा। अचानक एक गहरी गुर्राहट सुनाई दी। सभी दोस्तों ने डर से पीछे मुड़कर देखा। कोहरा अब और भी विचित्र रूप से घूमने लगा, जैसे उसमें से काली छायाएं उनकी ओर बढ़ रही हों। हमें यहाँ से भागना चाहिए, पीनट ने चिल्लाते हुए शेरू के कंधे पर चढ़ते हुए कहा। चिट्टू डर के मारे और भी कांपने लगा। ये क्या हो रहा है शेरू? शेरू ने गहरी सांस ली और कहा, हमें इसे समझना होगा। मोची, लालटेन आगे रखो, हम तुम्हारे पीछे चलेंगे। मोची ने सहमति में सिर हिलाया और सभी ने उसकी रोशनी का पीछा किया। उनके कदमों की आवाज खाली सड़क पर गूंजने लगी और कोहरा अजीब आकृतियों में बदलकर उनके चारों ओर घूमने लगा। शेरू ने चिट्टू का हाथ पकड़ लिया और सभी तेजी से दौड़ने लगे। उनके पीछे कोहरे से बनी डरावनी परछाइयां तेजी से बढ़ने लगी, लेकिन जैसे ही कोहरे ने उन्हें घेर लिया, मोची की लालटेन से एक तेज रोशनी निकली जिसने चारों ओर की सारी परछाइयों को मिटा दिया। कोहरा धीरे धीरे गायब हो गया और सड़क फिर से साफ हो गई।
सभी ने राहत की सांस ली। पीनट ने कहा, हमने कर दिखाया। चित्तू ने सहमति में सिर हिलाते हुए कहा, मैंने आज तक इतना डर कभी महसूस नहीं किया। शेरू ने हंसते हुए कहा, हमने साथ मिलकर इसका सामना किया, यही सबसे बड़ी बात है। फिर सभी दोस्त वापस अपने घर की ओर चले, रेंगते कोहरे की रहस्यमयी रात की एक नई कहानी लेकर जो उन्होंने मिलकर जीती थी।